Hello guys, good morning all, कैसे हो आप लोग? गाइस X Empire लॉन्च हो गया और बहुत ही शानदार तरीके से बहुत से यूजर ने एक अच्छा प्रॉफिट कमाया है, लेकिन बहुत से यूजर ऐसे हैं जिन्होंने शानदार प्रॉफिट नहीं लिया। उनका दो रीजन है, या तो उनके पास कॉइन कम थे या उन्होंने एनएफटी मिंट कर ली। आज की इस वीडियो में जो एनएफटी मिंट हुई है उसको दोबारा से कॉइन में कन्वर्ट करने के लिए आपको प्रोसेस बताऊंगा। और सबसे बड़ी बात, बहुत से लोग बोल रहे थे भाई बाय करना है, सेल करना है, क्या करना है, हमारे अपने पास जो हमारे पास कॉइन है उसको सेल कर देना चाहिए कि नहीं कर देना चाहिए। उसके लिए मैंने अपने आप को टेलीग्राम पे आपको वोट दिया और उस टेलीग्राम वोट पे आप देख रहे हैं यहाँ पर 5700 वोट अब तक आ चुके हैं जो यहाँ पर है। मैं आपको रिकॉर्डिंग करके स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 5748 वोट्स आ चुके हैं, जिसपे अगर मैं बात करूं 2664 लोगों ने बोला है कि हम सेल कर चुके हैं। और वहीं अगर बात करें जिन्होंने सेल नहीं करा, 3000 प्रॉक्स जिन्होंने सेल नहीं किया। तो गाइज सीधे तौर पे रेशो है कि 40% लोग तो सेल कर चुके हैं, लेकिन 60% जो यूजर हैं वो इंतजार कर रहे हैं। अब तो बात रही गाइज ये बाय सेल की, बहुत से लोग कर चुके हैं, बहुत से लोग वेट कर रहे हैं, और बहुत से लोग जो वेट कर रहे हैं उनमें से लोग एनएफटी वाले भी हैं। तो एनएफटी का क्या, उस एनएफटी को कन्वर्ट कैसे करेंगे, तो उसके लिए गाइज मैं आपको सीधा ले चलता हूं आपके बोर्ड के ऊपर, जो हमारा है एनएफटी का बोर्ड, मतलब हमारा X Empire का बोर्ड। तो X Empire के बोर्ड को खोल लेते हैं, या X Empire के बोर्ड खोल लें। यहाँ पर कन्वर्ट एनएफटी का ऑप्शन लिखा हुआ है, यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ऊपर एक एड्रेस है, एड्रेस के ऊपर आप जैसे ही टैप करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा। यहाँ पर हो गया ये कॉपी। अब हम कॉपी कर चुके हैं, इस पर सिर्फ आपने टैप करना है, कॉपी का ऑप्शन नहीं आएगा, क्लिक करेंगे कॉपी हो जाएगा। तो अब कहाँ जाना है, अब हमने जाना है अपने टोन कीपर पे। हमने टोन कीपर कनेक्ट किया था, जिन्होंने टेलीग्राम कनेक्ट किया उनका टेलीग्राम का भी बता देता हूँ मैं क्या करना है। अभी हम जा रहे हैं अपने टोन कीपर पे, तो टोन कीपर पे चल लेते हैं गाइज यहाँ पर, और टोन कीपर सर्च करते हैं, टोन कीपर आ गया, टोन कीपर आ गया। अब यहाँ पर मेरी एनएफटी है वो कहाँ दिखेगी, तो यहाँ पर कलेक्टेबल पे हम क्लिक करते हैं, कलेक्टेबल्स लिखा हुआ है, ये फोर्थ ऑप्शन है, इसको हम कर देते हैं क्लिक। यहाँ पर देखिए मेरी सारी एनएफटीज हैं जो अलग-अलग प्रोजेक्ट से आती रहती हैं। यहाँ पर मेरे सारी जो X Empire की है वो भी है। तो हमें अब इसे एक एक करके ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो पहले हम किसी भी एनएफटी को पकड़ लेते हैं, जैसे सबसे टॉप वाली है, इसको हम क्लिक करते हैं, ट्रांसफर पे क्लिक करते हैं। ट्रांसफर पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास एड्रेस है, हमने कॉपी कर रखा है, अलाउ टू प्ले पेस्ट करेंगे और यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, बस इतना सा काम है आपको। अगर आप टोन कीपर में हैं तो बस आपकी ये एनएफटी ट्रांसफर हो जाएगी, आपका फेस वेरीफाई होएगा, मतलब मैं आईफोन यूज करता हूँ तो इसलिए होगा, आपका पासवर्ड हो सकता है। बस यहाँ पर सिर्फ इतना ही है कि आपकी एनएफटी कलेक्ट हो गई। यही हम बात करें टेलीग्राम की, तो टेलीग्राम पे भी जाके दिखा देता हूं मैं आपको। ये आ चुके हैं गाइज, हम यहाँ पर टेलीग्राम पे माइनिंग ऐप पे चलते हैं। दोबारा से हमने जाना है X Empire में, X Empire पे जाते हैं, हम उसको करते हैं प्ले। अब यहाँ पर भी हमने क्या करना है, उस एड्रेस को कॉपी करना है जो हमारा एड्रेस था, हम उस एड्रेस पे जाएंगे। यहाँ पर देखिए मेरे कॉइन्स आ चुके हैं, ये दूसरा अकाउंट है, और हमने कन्वर्ट एनएफटी टू एक्स, मतलब यहाँ में हमने अपने टोकन को कन्वर्ट करना है, ऊपर दोबारा से एड्रेस आ जाता है, इसके ऊपर कर लेते हैं हम क्लिक। अब हमने कहाँ जाना है, अपने टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम पे चल लेते हैं गाइस। तो इसके लिए चल लेते हैं हम अपने वॉलेट पे, यहाँ पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास वॉलेट का ऑप्शन आएगा, वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। वॉलेट के ऑप्शन में हमारा टोन स्पेस पे ये ऑप्शन आता है, टोन स्पेस पे क्लिक करते हैं, टोन स्पेस पे आ गया और यहाँ पर देखिए एनएफटी पड़ी हुई है। एड्रेस मैंने कॉपी कर लिया है, तो मैं एनएफटी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर सेंड कलेक्टेबल पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर दोबारा कलेक्ट आ गया। उसके बाद एक्सटर्नल वॉलेट पे जाते हैं और यहाँ पर एड्रेस को कर देते हैं हम पेस्ट। एड्रेस को पेस्ट करने के बाद और यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपकी एनएफटी ये ट्रांसफर हो जाएगी। अब गाइस बस इतना सही है अगर आप टेलीग्राम पे हैं और टोन कीपर पे हैं। अब गाइस बात करें यहाँ पर कि आपके पास दोनों चीजें आ गई। अब ये कॉइन आएंगे कब, जब हम एनएफटी हम इसको ट्रांसफर कर देते हैं तो कितनी देर में आएगी। तो यहाँ पर कंपनी का कहना है कि आप एक एक करके सारे ट्रांसफर कर दो, हर एनएफटी में 24 घंटे का टाइम लगेगा कन्वर्ट होने में। NFT to X token, X token आपके 24 घंटे में आपके वॉलेट के अंदर आ जाएंगे। अब आपने देखना है जिस टाइम आपने एनएफटी परचेज की थी, जिस टाइम आप एनएफटी मिंट करी थी, उस टाइम आपने कौन सा Wallet Connect किया था, तो सारे वॉलेट अपने चेक कर लेना। जोन सा भी वॉलेट टोन कीपर किया था आपने या टेलीग्राम किया था, उसमें ध्यान से देख लेना, दोनों वॉलेट आराम से चेक कर लेना। और जब आप इसको ट्रांसफर कर देते हैं 24 घंटे बाद आपके टोकन एक्स में आ जाएंगे। या फिर एक और ऑप्शन है, अगर कोई वजह से आपके टोकन नहीं आते हैं, मतलब मान लीजिए आपके पास कॉइन आपने एनएफटी मिंट कर दी, एनएफटी को ट्रांसफर भी कर दिया, लेकिन फिर भी 24 घंटे में कॉइन नहीं आए, तो ये सारे कॉइन जितनी भी आपने एनएफटी कर जाएंगे, ये सारे कॉइन आपके बोट के अंदर चले जाएंगे। बोट कहां पर, X Empire के बोट में। फिर X Empire के बोट से आप दोबारा कहीं पर भी ले जा सकते हैं, या तो आप अपने एक्सचेंज पे ले जा सकते हैं या फिर अपने डिसेंट्रलाइज वॉलेट पे ले जाके इसको बाय सेल कर सकते हैं। मतलब आपको दोनों तरफ से आपके कॉइन आपके हाथ में आ जाएंगे। अब एनएफटी को मिंट करना सीख लिया है, कॉइन हो चुका है लॉन्च। इसके अलावा कोई अपडेट होगी तो मैं आपको अपनी वीडियो के माध्यम से देता रहूंगा। क्विक अपडेट के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना ना भूले। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, जो होगी इससे भी ज्यादा शानदार नॉलेज और प्रॉफिट से भरी हुई। तब तक के लिए thank you so much guys.